Hello friends, welcome back, welcome to video Khazana. इस वीडियो खजाना चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। सो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारा वीडियो खजाना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले फ्रेंड्स इस वीडियो खजाने चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले टाइम पर आपको educational video, motivational video, technical video, journey video and kitchen recipe videos and type of category of n number of videos of selected videos आपको टाइम पर डिलीवर होते रहेंगे। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिएगा, क्योंकि जब भी अगर आप बेल आइकन पर क्लिक करते हैं तो आपको हमारे न्यूली अपडेटेड वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। Subject maths class 10 chapter 5 arithmetic progression. Friends, हम आपको थोड़ा इंट्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बताते हैं। अरिथमेटिक प्रोग्रेशंस का इंट्रोडक्टिव पार्ट जो है, we observe of the important points of arithmetic progressions. Arithmetic progressions, list of the numbers is set to a form of an AP. कोई भी नंबर की जो लिस्ट है उसको हम कब कह सकते हैं कि it is in form of AP, arithmetic progression. उसकी कुछ कंडीशंस होती हैं, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। List of the numbers given below 1 2 3 4 5 and last term that is 7। It means इसमें +1 +1 अगर हम करते जाएंगे तो डेफिनेटली एक सीरीज बन जाती है, और 3 को अगर हम 4 से या 4 को 3 से हम लेस करते हैं तो डेफिनेटली 1 का इसमें कॉमन डिफरेंस जो कि जनरेट हो रहा है दिख रहा है आपको सामने। तो it means it is an AP, ये एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज है। Each of the number in a list is called a term. 1 2 3 4 और 5, ये जो इंडिविजुअल जो नंबर्स हैं इनको हम टर्म बोलते हैं। और फर्स्ट टर्म हमारा होता है that is 1, और last term that is 7। Successive term उसके नेक्स्ट वाली, जैसे 5 से नेक्स्ट वैल्यू है 6, तो ये सक्सेसिव टर्म है, और 6 से जस्ट पहले वाले जो टर्म है उसको बोलते हैं प्रिसाइडिंग टर्म। ऐसे 5 से पहले वाली जो टर्म है that is 4, उसको भी हम प्रिसाइडिंग टर्म बोलेंगे। और 3 से आगे वाली जो टर्म होगी वो होगी सक्सेसिव टर्म, और 4 से बैक में जो टर्म होगी that is preceding term. So the friends, common difference d is equal to 1, that is 2 minus 1 is the fixed number. Friends, यहां पर कोई सी भी दो टर्म कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव मतलब लगातार, 4 या फिर 5 या फिर 6 या फिर 5 या फिर 4 या फिर 3, कोई भी दो नंबर सेंटर से या लास्ट बट वन से कहीं से भी दो नंबर उठाएं और उनको आप आपस में बड़ी डिजिट से स्मॉल डिजिट को आप माइनस करें। माइनस करने पर जो वैल्यू आती है उसको हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। अगर ये फिक्स्ड है कॉमन डिफरेंस तो हमारी ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज है। चलिए इसको हम और एलाबोरेट करते हैं, आगे नीचे पढ़ते हैं कि किस प्रकार से हम पहचानते हैं कि भाई वो सीरीज हमारी जो है वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है या नहीं। In AP denote first term that is A1, second term A2, third term A3, fourth term A4 and fifth term A5, और जो आखिरी आखिरी की जो टर्म होती है उसको हम बोलते हैं nth term, that is AN। So friends 1 2 3 4 5 and last में 7 जो हमारे पास जो सीरीज का जो आखिरी जो नंबर था उसको हम 7th बोल देंगे क्योंकि वो आखिरी सीरीज का आखिरी नंबर है जो कि गिवन है। कई सीरीज में आखिरी नंबर गिवन नहीं होता है। चलिए हम और आगे बढ़ते हैं इसको समझने के लिए डीप अंडरस्टैंडिंग से। So then AP becomes A1, A2 and A3, A4 and A5, आखिरी term that is AN. So the arithmetic progression is a list. उसको हम डिफाइन कैसे करेंगे? बहुत सिंपल मेथड है दोस्तों। It is a list of numbers in which each term is obtained by adding a fixed number d to the preceding term except the first term. First term कोई सी भी हो सकती है x, y, z, लेकिन उसके बाद वाली जो टर्म आएगी उसके अंदर एक फिक्स नंबर को जोड़ दिया जाएगा और उससे एक नई टर्म ऑब्टेन होगी। इस प्रकार से वो fix number next to next term में ऐड होता चला जाता है और हमारी सीरीज बनती चली जाती है। तो उसका मतलब वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की फॉर्म में वो सीरीज लाई कर रही है। सो फिक्स टर्म बहुत क्लियर सी बात है, a common difference of an AP, it can be positive, negative और zero. The general form of an AP given below A, A plus D, A plus 2D, A plus 3D, A plus 4D up to nth में जो आखिरी जो टर्म है AN is equal to A plus n minus 1D। So friends, the first term हमारा A1 A होता है जो कि फर्स्ट टर्म है, A2 second term A plus D से हम उसको इंडिकेट करते हैं। A हमारा वही फर्स्ट टर्म का फर्स्ट A आ जाएगा, फर्स्ट टर्म का आ जाएगी और प्लस D common difference, फिर A plus 2D, similarly A plus 3D at the A5 जो फिफ्थ जो टर्म होगी A plus 4D और अल्टीमेटली लास्ट में AN जो होगा A plus n minus 1D। Friends common difference जो होगा that is A2 means जो बड़ी वाली जो टर्म है उसको हम लेस करेंगे स्मॉल टर्म से, रेस्पेक्टिवली नेक्स्ट में देखेंगे हम 3 को 2 से, वापस A4 A3 से। अगर हम ये चेक करेंगे कि हमारा जो D है क्या वो फिक्स आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर वो D remain the same between the subtraction of two term, तो हमें पता लग जाएगा कि वो हमारी जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है वो बिल्कुल करेक्ट है और वो हमारी फाइनाइट है। फाइनाइट हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन को कैसे बताते हैं? Finite number of term and it has a last term. किसी भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की जो सीरीज है उसका अगर लास्ट टर्म अगर डिफाइंड है, it means it is an finite AP. So friends, confuse बिल्कुल नहीं होना है। एपी वो है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है क्योंकि कॉमन डिफरेंस उसमें मौजूद है और उसी के बेसिस पर कॉमन डिफरेंस डी अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। कंफर्म ये करना है कि वो फाइनाइट है या इनफाइनाइट है। फाइनाइट की सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है it has a last term given. तो यहाँ पर 8 लास्ट टर्म गिवन थी, फाइनाइट सीरीज हो गई है हमारी, फाइनाइट एपी। अब हम बात करते हैं इनफाइनाइट की। Infinite AP of a term and it does not have a last term. Friends, यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात यह है कि इनफाइनाइट एपी मींस सीरीज हमारी एपी जरूर है लेकिन वो इनफाइनाइट है। वो इसलिए इनफाइनाइट है क्योंकि लास्ट टर्म देखो फ्रेंड्स यहाँ पर गिवन नहीं है, it is blank. So friends, this is the main difference. ये मेन डिफरेंस है कि लास्ट टर्म गिवन नहीं है इसलिए ये इनफाइनाइट है, लेकिन है तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज, वो तो कंफर्म है क्योंकि डिफरेंस जो है वो फिक्स्ड है, वो हो रहा है 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 के बाद पता नहीं एंड कहां पर होगी। It means it is an infinite, there is no end term. So note, common difference between any two consecutive term is the same, so it is an AP. बहुत सिंपल सी बात है, कंसेक्यूटिव टर्म के डिफरेंस को, अंतर को हम अगर वो कॉमन होता है डेफिनेटली फ्रेंड्स तो वो हमारी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन सीरीज है। Like an example 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 4 6 8 10, that is odd series. 1 3 5 7 9 11, that is even, that is even, that is odd series. And ऊपर वाली जो सेकंड नंबर की है वो हमारी ऑड इवन सीरीज है और थर्ड नंबर की हमारी जो है वो ऑड सीरीज है, लेकिन डिफरेंस जो है दोनों के बीच में वो कॉमन है। 1 + 2, 3 + 2, 5 + 2 that is 7, 7 + 2 that is 9, 11 + 2 that is 11. तो plus 2 is the common difference between the two term. So common difference between any two consecutive term is not same, it is not an AP. अगर हमारा डिफरेंस सेम नहीं होगा तो वो हमारी एपी नहीं होगी। फ्रेंड्स बहुत क्लियर सी बात है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, अगर difference between the term is not same means it is not an AP. चलिए हम आगे बढ़ते हैं। General form of an AP given below: A plus A plus D, A plus 2D, A plus 3D, A plus 4D at the end of the term, that is AN is equal to A plus N minus 1D. It means if an AP with the first term A and common difference D, the nth term or a general form, general term is given by AN equal to A plus N minus 1D.
So friends, बहुत क्लियरली में हमने इसको बता दिया है आपको। चलिए अब हम ये चेक करते हैं, अगर कोई एपी दे रखी है तो उसका सम कितना होगा। First sum of the first n term of an AP given below, उसका जो फॉर्मूला है S is equal to n upon 2 bracket start 2a plus n minus 1d। थोड़ा सा इस फॉर्मूले को और हम इलाबोरेट करते हैं और खोलते हैं एक बार। तो sum is equal to n upon 2 a plus a plus a n minus 1d। Friends, a plus n minus 1d हमें पता है a n हमारा होता है, तो हम उस वैल्यू को यहाँ पुट करते हैं। S is equal to n upon 2 a plus a n. Friends, n term of an AP then a n equal to L. अगर हम ये मान लेते हैं कि जो nth जो टर्म है वो हमारी आखिरी टर्म है और वो आखिरी टर्म गिवन है, that is L. L is the last term of a finite AP. तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, S is equal to n upon 2 bracket a plus L. So friends, this is the alternate formula. Sum of the first n positive integer is given by Sn is equal to n bracket n plus 1 upon 2. So friends, इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। जो भी क्वेश्चंस इसके बाद हम जो आपको डिफाइन होगा उसके एंड में आप जरूर देखें, उसमें आपको एंड स्क्रीन ऑप्शन दिखेगा। एंड स्क्रीन पे आप जो क्लिक करते हैं तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन प्ले होगा। इसी प्रकार से आप इस वीडियोस को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। So these are all the introductory part of this arithmetic progressions. Friends, video को जब आप एंड तक देखेंगे तो लास्ट में आपको ये स्क्रीन मिलेगा। ये आपका एंड स्क्रीन शॉट्स कहलाते हैं। ये आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। टॉप राइट कॉर्नर पे जो स्क्रीनशॉट है इसको हम एंड स्क्रीन बोलते हैं। इसमें आपकी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज के जो वीडियोस हैं उसके लिंक्स अवेलेबल हैं यहाँ पर। और नीचे वाले में अगर आप बैक में वीडियो देखना चाहते हैं तो बैक का लिंक अवेलेबल रहेगा इस वाले में। और लेफ्ट में जो आपके पास है जो वीडियो खजाना का लिंक है, इसके अंदर आप जितने भी वीडियो अब तक जब से वीडियो खजाना चैनल जब से डिजाइन किया है तब से लेके आज तक के updated educational video, technical videos यहाँ पर अवेलेबल रहेंगे। सो फ्रेंड्स, एंड तक जरूर देखिएगा।
Subject Maths Class 10, Chapter 5, Exercise 5.3, Arithmetic Progression, Question 3.7, Solution, Video by Video Khazana. So friends, question number 3.7 given A equal to 8, AN equal to 62, SN equal to 210. Find the sum, find the N and D. Friends, यहाँ पर हमें नंबर ऑफ टर्म निकालनी है और एन टर्म निकालनी है और डी उसका कॉमन डिफरेंस निकालना है। क्वेश्चन में फर्स्ट टर्म गिवन है, nth term given है, sum of n term given है।
So friends, first term A is common difference D. Already know the formula. Nth term of an AP is AN equal to A plus n minus 1d as n equal to n upon 2 A plus L D. According to given condition in question is A is the first term A given. Common D calculate करना है, nth term calculate करना है, A nth term 62 given है, sum of n term given 90, L last term that is 62. Now substitute the above given values into this formula, Sn equal to 210 Sn n upon 2a plus L. So n upon 2a plus 62 is equal to 210. N upon 2a plus 8 plus 62 that is 70 equal to 210, and n 2 को 32 को हम डिवाइड करते हैं 70 से, सो फ्रेंड 35 आता है, n 35 equal to 210 and n equal to 210 divided by 35, n equal to 6. Now substitute the value of n equal to 6 and a equal to a to find the value of d. So an is equal to 62. An के हमारे पास फॉर्मूला गिवन होता है a plus n minus 1d. N के लिए हमने कैलकुलेट कर ली, that is 6, 6 minus 1. चूंकि हमारे पास a6 की वैल्यू होती है 62, सो 6 की वैल्यू हमें गिवन है 6 minus 1 d, that is 5d, और 8 a की वैल्यू गिवन थी 8, so 8 plus 5d equal to 62 and 62 minus 8 that is 54 and d is equal to 54 upon 5. So friends, d की वैल्यू हमारे पास निकल के आएगी 54 upon 5 और n equal to 6. Now conclusion is n equal to 6 and d equal to 54 upon 5. So friends, okay friends, अगर आपको इस वीडियो खजाने के माध्यम से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन अगर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया हो तो फ्रेंड्स हमारे इस वीडियो खजाने चैनल को लाइक करें, definitely don't forget to subscribe and don't forget to share. So friends, don't go away, stay tuned with us, we will get back to you next video. So till then, keep watching, keep learning and keep smiling. Thanks for watching. Goodbye.